जे भी मैं हूँ सुमे चोहान और आप देख रहे हैं दस्शूद्र भारत का इतिहास जो कभी बहुजन नजर ये से लिखाई नहीं गया वो बहुजन योधा जिनोंने अजादी के लड़ाई में अपना सब कुछ नियुचावर कर दिया वो विरांगनाए जिनोंने अंग्रेजों से लड़ते हुए दम तोड़ दिया वो महान क्रांतिकारी जिनका नाम लिखते वक्त इतिहासकारों की कलम किश्या ही सुख गई कुछ खास लोगों के लिए लिखे गए भारतिय सुतंतिता संग्राम के इतियास में बहुजन नायक और नाइकाओं को कभी भी वो सम्मान नहीं मिला जिसके वो असली हकदार थे यहां तक कि अंग्रेजों के लिए मुखबरी करने वाले और उनके तलवे चाटने वालों तक को महान क्रांतिकारी घोशित कर दिया लेकिन अब इन बहुजन महान नायकों की कहानियां खुद जमीन फाड़ कर बाहर निकलाई हैं सोतंतरता दिवस के मोके पर दशूदर पर देखिए 15 महान बहुजन योधाओं की सच्ची कहानियां सोतंतरता संग्राम के पहले श्रहीद तिलकमांची आपको किताबों में पढ़ाया जाता है कि अपने धर्म के लिए विद्रो करने वाले मंगल पांडे पहले सोतंतरता से नानी थे लेकिन असल में मंगल पांडे से 72 साल पहले ही बहुजन समाच के तिलकमांची अपनी मात्र भूमी के लिए अपने प्राण न्योच्छावर कर चुके थे 13 जनवरी 1785 को अंग्रेजों ने तिलकमांची को सरे अंबर्गत के पेट पर लटका दिया था पहाडिया भाषा में तिलकमांची के नाम से मशूर हुए लेकिन उनका मूल नाम जबरा पहाडिया था अंग्रेजों ने जबरा पहाडिया को खूकार डाको और गुसेल कहा था 1771 से 1784 तक तिलकमांची ने ब्रिटिस सत्ता के खिलाफ लंबा संगर्ष किया उन्होंने कभी विसमरपन नहीं किया वो ना कभी जुके और ना ही डरे उन्होंने स्थानिय जातीवादी सूध खोरो और जमीदारों के सोशन के खिलाब भी हल्ला बोला जबरा पहाडिया ने भागलपूर के अत्याचारी कलेक्टर अंग्रेज क्लीवलेंड को मार गिराया बाद में आयरफूट के नेतरतों में जबरा की गुरिला सेना पर जबरदस्थ हमला हुआ जिसमें कई आदिवासी लड़ा के मारे गई और जबरा पहाडिया और फ्तिलका मांजी को गिरफतार कर लिया गया उन्हें चार घुडों से बांद कर घसीटते हुए भागलपूर लाया गया मीलों घसीटे जाने के बाद भी तिलका मांजी जीवित थे खून में डूबी उनकी दे तब भी गुस्से से भरी हुई थी और उनकी लाल आखे बृतानी राज और दीको को डरा रही थी आदिवासियों में धहशत पैदा करने के लिए अंग्रेजों ने उन्हें सब के सामने खुलयाम फासी दी अंग्रेजों ने भागलपुर के चोरहे परस्तित एक विशाल वट व्रक्ष पर सर्याम उन्हें लटका दिया हजारों की भीड के सामने जबरा पहाडिया और फ्तिलका मांजी हस्ते हस्ते फासी पर जूल गए तारीक थी शायद 13 जन्वरी 1785 लेकिन इत्याहसकारों ने मंगल पांडे को हीरो बना दिया अब जरा सोचिए अगर चर्बी वाले कार्तुस ने लाए गए होते तो अंग्रेजी सेना में नोकरी कर रहे मंगल पांडे की बंदूक किस के खिलाफ चलती या विद्रों से पहले मंगल पांडे की बंदूक की गोलिया किन को छलनी कर रही थी इसका अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं वैसे मंगल पांडे की जनम से पहले ही शहीद उदया चमार ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रों का विगुल बजा दिया था पहले सोतंत्रिता सिनानी की तोर पर तिलका मांजी और उनकी साथ यू द्वारा अंग्रेजों के खिलाफ छेड़े गई युद की आग धीरे धीरे बढ़ चली थी इसके बाद अंग्रेजों के खिलाफ अठारसो चार में एक बार फिर से विद्रों फूट पड़ा चतारी के नवाब नाहर खा अंग्रेजी साशन के कटर विरोधी थे अठारसो चार और अठारसो साथ में उनके बेटों ने अंग्रेजों से घमासान युद किया इस जंग में जिस वेक्ती ने उनका भरपूर साथ दिया वो उनके परम मित्र उदया चमार थे हाला कि उदया चमार के बारे में बहुत ज़्यादा जानकरी नहीं है लेकिन ये साफ है कि उनकी वीरता का लोहा अंग्रेज भी मानते थे अंग्रेजों के खिलाफ युद में नवाब नाहर खा की ओर से लड़ते हुए उन्होंने अकेले ही सेकड़ों उंग्रेजों को मोत के घाट उतार दिया था बाद में उदया चमार पकड़े गए और 1807 में उन्हें फासी दे दी गई उदया की गोरवगा था आज हर किसी को वीरता से भर देती है आजादी की लड़ाई में बहुचन समाज कर योधाओं ने अपना सब कुछ नियोच्छावर कर दिया तीर भालों से लैस दलित आदिवासियों ने बंदूक धारी अंग्रेजों से सीधा मुकाबला किया ऐसे ही महान क्रांधीकारी थे संताल विद्रों के सिधो और कानू सिधो कानू का संताल विद्रो वर्तमान जहारखंड के संताल परगना में सिधो और कानू नाम के दो आदिवासी भाईयों ने अंग्रेजों के खिलाफ जबर्दस्तान दूलन छेड़ दिया था इन दोनों भाईयों ने 1856 में बिटिस सत्ता, सहुकारो, व्यापारियों और जातीवादी जमिदारों के अत्याचारों के खिलाफ विद्रो की शुरुआत की थी जिसे संथाल विद्रो या होल आंदोलन की नाम से जाना जाता है संथाल विद्रो का नारा था करो या मरो अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो 30 जून 1855 को बेगना डी में संथाली आदिवासियों केक सभा हुई जिसमें हजारों लोगों ने हिस्सा लिया संथाल विद्रो भोगना डी से शुरू हुआ जिसमें संथाल तीर धनुस से लैस अपने दुश्मनों पर तूट पड़े कई अंग्रेज अफसरों और सिपाईयों को मार गिराया गया लेकिन उनके पास सिर्फ तीर और धनुस थे जबकि अंग्रेजों के पास बंदू के और गोला बारू था दोनों भायों को पकड़ कर फासी दे दी गई लेकिन इन आदिवासी क्रांती कारियों को इतिहास कारों ने कभी जगे नहीं दी जरा सोचिए अगर मंगल पांडे को कभी ये नहीं पता चलता कि कार्तूसों में गाएं की चर्बी है तो क्या वो विद्रो करते अगर मंगल पांडे को ये खुफिया जानकारी नहीं मिलती तो क्या होता लेकिन ये जानकारी उनको किस ने दी वो कौन था जो 1857 की क्रांती का सूत्रधार बना उनका नाम है मातादीन भंगी मातादीन के पुर्खे अंग्रेजी साशन में सरकारी नोकरी में थे मातादीन को भी बैरकपूर फेक्टरी में खलासी की नोकरी मिल गई यांग्रेज सेना के सिपाईयों के लिए कार्तुस बनाए जाते थे इनी कार्तुसों को तमाम हिंदू सैनिक अपने मुँ से खीच कर और बंदूकों में भर कर इस्तमाल करते थे मातादीन मल युद की शोकिन थे वहीं मंगल पांडे भी अखाडे में आया करते थे एक दिन गर्मी से तर्बतर थके मांदे प्यासे मातादीन ने मंगल पांडे से पानी का लोटा मांगा मंगल पांडे ने इसे का छूत का दुस्साहत समझते हुए उन्हें जड़क दिया और कहा अरे भंगी मेरा लोटा छूकर अपवित्र करेगा क्या फिर क्या था इस अपमान से जले मातादीन ने वो राज खोल दिया जो सालों से दबा हुआ था जिसने 1857 की करांती की नीव रखी मातादीन ने मंगल पांडे को ललकार दिया और कहा पंडत तुमारी पंडिताई उस समय कहा चली जाती है जब तुम और तुमारे जैसे चुटिया धारी गाएं और सुवर की चर्बी लगे कार्तुसों को मुह से काट कर बंदुकों में भरते हो ये सुनकर मंगल पांडे सन रह गया जल्दी ही मातादीन की ये बाद हर बटालियन और चावनी में फैल गई मातादीन के कहे कड़वे सच ने सेना में विद्रो के हालात पैदा कर दिये सारे हिंदु सैनिक सो लग रहे थे 10 मई 1857 को मंगल पांडे परेड मैदान में लाइन से निकल कर बाहर आ गया और एक अधिकारी को गोली मार दी जिसके बाद विद्रो बढ़ता चला गया इसके बाद मंगल पांडे को फासी पर लटका दिया गया मंगल पांडे को फासी देने की बात सब ही जानते हैं लेकिन एक सचसे तमाम लोग आज भी अनजान है विद्रो फैलाने के जुर्म में अंग्रेजों ने मातादीन को भी ग्रफतार कर लिया था जिसके बाद मातादीन को भी अंग्रेजों ने फासी पर लटका दिया था इस तरहे मातादीन भंगी ने जो चिंगारी लगाई थी आखिर कार्वो चिंगारी सन 1947 में भारत की अज़ादी की वज़े बनी 1857 के सोतंतरता सैनानियों में वीरा पासी का नाम कभी भी इतिहास के किताबों में नहीं पढ़ाया जाता जिस वक्त लोग दो आने की नोपरी करते थे उस वक्त अंग्रेजों ने वीरा पासी पर पूरे 50,000 रुपए का इनाम घुशित कर रखा था शहीद वीरा पासी 11 नवंबर 1835 को राय बरेली के हीरापुर गाउं में जन्में वीरा पासी शंकरपुर स्टेट के राजा राणा बेनी माधव सिंग के सेना पती थे कुष्टी में माहिर वीरा पासी दुश्मन को हाथों से ही मसल देते थे 1857 के संग्राम में हिस्सा लेने के कारण जब राजा राणा बेनी माधव सिंग को अंग्रेज पकड़ कर लखनव जेल में ले गए तो वीरा पासी उन्हें वहां से सुरक्षित छुड़ा लाए कहते हैं जब अंग्रेज सिपायों ने उन्हें रोकना चाहा तो उन्होंने अपनी भुजाओं में जकड़ कर उन्हें मोत के घाट उतार दिया वीरा पासी ने अंग्रेजों का जीना हराम कर दिया था वो अंग्रेजों के लिए इतनी बड़ी मुसीबत बन गए थे कि ब्रिटिस सरकार वीरा पासी को पकड़ने के लिए 50,000 के इनाम की घोशना कर देती है जरा सोची 1857 में जिस आदमी पर 50,000 का इनाम था वो अंग्रेजों के लिए कितनी बड़ी चुनोती होंगे 1857 के स्वतंतरता सैनानियों में एक नाम बाके चमार का भी है यूपी के जोनपुर के कोवरपुर गाओं के रहने वाले बाके चमार आज़ादी के लिए इतने दिवाने थे कि इसी जज़बे के साथ वो खुद ही 1857 के अंदोलन में कूद पड़े शहीद बाके चमार देखते देखते बाके अंग्रेजों के लिए एक चुनोती बन गए 1857 की क्रांती विफल होने पर 18 लोग बागी घोशित किये गए थे उनमें बाके चमार का नाम सबसे प्रमुक था अंग्रेज उन्हें पकड़ने और सजा देने को बेताब थे आखिरकार अपने सारे प्रयास कर लेने के बाद अंग्रेजों को उनको पकड़ने में मदद करने के लिए 50,000 रुपे की रकम खोशित करने पड़ी वीरा पासी के बाद बांके चमार दूसरे ऐसे वेक्ति थे जिन पर इतना बड़ा इनाम रखा गया था लेकिन एक दिन अपने एक साथी की मुकबरी के बाद बांके को गिरफतार कर लिया गया उन पर मुकदमा चलाओर अंग्रेसों ने उन्हें 18 करांदी कारियों के साथ फासी पर लटका दिया इस तरह ये वीर सपूत मातर भूमी के लिए शहीद हो गया लेकिन बांके कितनी बड़ी शहादत को कॉंग्रेसी और वांपन्थी इतियासकारों ने इतियास के पन्नों से ही गायब कर दिया इसलिए किसी ने ठीक कहा है निगा से गिरे तो इतियासकार है निगा में चड़े हैं तो बांके चमार है शहीद गंगादीन महतर गंगु बाबा के नाम से मशूर शहीद गंगादीन महतर को कानपुर के लोग आज भी सम्मान के साथ याद करते हैं और उनकी वीरता के किस्से सुनाते हैं वो भंगी जाती के थे और उस दोरान वो पहलवानी भी करते थे वो 1857 में अंग्रेजों के विरुद सती चोरा के करीब वीरता से लड़े कई अंग्रेजों को मोत के घाट उतारने के बाद आखिरकार उन्हें गिरफतार कर लिया गया और फांसी पर चड़ा दिया गया चिनहट की लड़ाई प्रथम सोतंतरता संग्राम की सबसे बड़ी उपलुब्धियों में से एक थी चिनहट की लड़ाई में दोसो पासियों ने अंग्रेजों की फोज के छक्के छुड़ा दिये थे मक्का पासी 10 जून 1857 को अंग्रेजों की आर्मी का एक दस था चिनहट की लड़ाई में मक्का पासी शहीद हो गए लेकिन उनकी शहादत का बदला उनकी पत्नी उदादेवी पासी ने लिया उदादेवी पासी की हिम्मत के अंग्रेज अफसर भी कायल थे 1857 के विद्रो के दोरान 2000 विद्रोही सैनिकों ने लखनव के सिकंदर बाग में शरण ले रखी थी 16 नवंबर 1857 को कॉलिन केंप विल की अग्वाई में अंग्रेज सैनिकों एक सोची समझी रणनीती के तहत सिकंदर बाग की उस समय घेराबंदी की जब विद्रोही सैनिक या तो सो रहे थे या बिल्कुल भी सावधान नहीं थे उदा की अग्वाई में वाजित शा की श्त्री सेना की टुकडी भी हमले की वक्ति सी बाग में थी असावधान सैनिकों की बेरहमी से हत्या करते हुए अंग्रेज सैनिक तेजी से आगे बढ़ते रहे हजारों विद्रोही सैनिक मारे जा चुके थे पराज़ सामने नजर आ रही थी मैदान के किस्से में महिला टुकडी के साथ मोजू दूदा देवी ने पराजय निकट देखकर पुरुषों के कपड़े पहन लिए हाथों में बंदूक और कंधों पर भरपूर गोला बारुद लेकर वो पीपल के एक उंचे पेड पर चड़ गई ब्रिटिस सैनिको को मैदान के उस्से में आता दे खुदा देवी ने उन पर फाइरिंग शिरू कर दी पेड की डाली और पत्तों के पीछे चिपकर उन्होंने हमलावर ब्रिटिस सेनिकों को सिकंदर बाग के उस सिस्थे में तब तक प्रवेश नहीं करने दिया जब तक उनका गोला बारुद खत्म नहीं हो गया उदा देवी ने अकेले ही ब्रिटिस सेना के दो बड़े अफसरों कूपर और लेंस्टेन सहीद 32 अंग्रेज सेनिकों को मोत के घाट उतार दिया था गोलियां खत्म होने के बाद ब्रिटिस सेनिकों ने पेड को घेर कर उन पर अंधादून फाइरिंग की कोई उपाए ने देख जब वो पेड से नीचे उतरने लगी तो उने गोलियों से छलनी कर दिया गया लाल रंग की कसी हुई जैकेट और पेंट पहने उदा देवी की लाश जब पेड से जमीन पर गिरी तो उसका जैकेट खुल गया कैम्प विल ये देखकर हैरान रह गए कि वीरगती को प्राप्त हुई ये बहादूर सेनी कोई पुरुष नहीं बलकि एक महिला थी कहा जाता है कि उदा देवी की स्तब्द कर देने वाली वीरता से अभी भूत होकर कैम्प विल ने हैट उतार कर उन्हें सलामी और श्रधंज लिदी थी स्कूल से लेकर कॉलेजों तक यही पढ़ाया जाता है कि जहासी की रानी ने रंड में कितनी बहादूरी दिखाई जहलकारी बाई 1857 में जब जनरल ह्यूरोज की सेना ने जहासी के किले पर हमला किया तो जहासी की रानी लक्ष्मी बाई को उनके बेटे के साथ गुप्त राष्टे से सुरक्षित निकाल दिया गया था असल में जहलकारी बाई ने रानी के कपड़े पहन कर अंग्रेजो को जहे रखा जहलकारी बाई ने गाजर मुली की तरह अंग्रेजो को काट डाला दिन ढलने के बाद जब ज़लकारीबाई पकड़ी गई तो अंग्रेजों को पता चला कि ये तो राणी लक्ष्मी बाई है ही नहीं महान विरांगरा ज़लकारीबाई जंग के मैदान में ही शहीद हो गई लेकिन खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी इसी तरह की कहानियां लिखने वाले कॉंग्रेसी और वामपंथी इतिहासकारों ने 1857 के गदर का इतिहास लिखा तो जहलकारी बाई के सबसे बड़े बलिदान को भुला दिया चेतारामजाटव की बहादुरी के चर्चे दूर दूर तक फैले थे ऐसा कहा जाता है कि एक दिन महराजा पटियाला ने एक आदमी को देखा जो एक शेर को पीठ पर लाद कर जा रहा था पुछने पर पता चला कि उस आदमी ने बिना हतियार के ही शेर को मार गिराया राजा ने उसे अपनी फोज में शामिल होने के लिए कहा राजा के कहने पर वो फोच में शामिल हो गया उस व्यक्ति का नाम था चेता राम जाटव लेकिन अंग्रेजो द्वारा जंताव को परिशान करता देख वो उनसे लड़ पड़े जिसके बाद अंग्रेजों ने उन्हें गिरफतार कर लिया और पेड़ से बांध कर गोली मार दी बालूराम महतर बालूराम महतर ने भी अंग्रेजों के खिलाफ जबरदस अंगर्श किया अंग्रेजों ने उने पकड लिया और उनको 16 दलितो के साथ पेड से बांद कर फासी दे दी धर्ती आबा बिरसा मुंडा केवल 25 साल के बिरसा मुंडा की हत्या अंग्रेजों ने धीमा चहर देकर कर दी थी लेकिन उनके उल गुलान और बलिदान ने उन्हें भगवान बना दिया धर्ती आबाब बिर्सामुंडा जारकन की राजधानी राची से 70 किलोमेटर दूर खुटी जिले में पहाडों जंगलों से घिरे उली हातू गाउं के जन जातिय मुंडा दंपती सुगना मुंडा और कर्मी के घर 15 नवंबर 1875 को बिर्सामुंडा का जन्म हुआ बिर्सामुंडा ने हमेशा आदिवासी समाज को अंधविश्वासों और धकोसलों के चंगुल से बाहर निकालने पर काम किया वो आर्थिक स्तर पर हो रहे सोशन के खिला भी चेतना पैदा करते रहे जिसके फल सुरूप सारे आदिवासी सोशन के विरुद संगठित होने लगे और बिर्सामुंडा ने उनकी कमान संभाली सन 1885 से 1900 तक बिर्सामुंडा का महा विद्रो उल गुलान चला आदिवासीों को लगा था जल जंगल जमीन और उनके प्राकरतिक संसादनों से बेदखल गिया जाता रहा और वे इसके खिलाफ आवाज उठाते रहे अंग्रेजों के खिलाब युन्होंने उल गुलान कर दिया संख्या और संसादन कम होने की वज़े से बिर्सा ने च्छापा मर लड़ाई का सहरा लिया राची और उसके आसपास के इलाकों में पुलिस उनसे जबरदस खौफ काती थी अंग्रेजों ने उन्हें पकडवाने के लिए पात सो रुपय का इनाम रखा था जो उस समेक बहुत बड़ी रकम थी बिर्सा मुंडा और अंग्रेजों के बीच अंतिम और निरनायक लड़ाई उननी सो में राची के पास दुम्बरी पहाडी पर हुई हजारों के संख्या में मुंडा अदिवासी बिर्सा की अग्वाई में लड़े पर तीर कमान और भाले कब तक बंदू को और तोपों का सामना करते लोग भी रहमी से मारे गए 25 जनवर उनी सो नब्य के स्टेट्समेन अकबार के मुताबिक इस लड़ाई में चार सो लोग मारे गए थे अंग्रेश जीते तो सही पर बिर्सा मुंडा हाथ नहीं आए लेकिन जहां बंदू के उतोपे काम नहीं आई वहां पात सो रुपे की रिश्वत काम आ गई बिर्सा की ही जाती के लोगों ने उन्हें पकड़वा दिया बाद में उन्हें जहर दे कर मार डाला गया लेकिन उनकी शहादत की कहानियां आज भी हमें प्रेर्णा देती हैं ऐसे ही प्रेर्णादाई कहानी है शहीद उदम सिंग की एक ऐसा शहीद जिसने जलिया वाला बाग का बदला 6,311 किलोमेटर दूर जाकर लिया शहीद उदम सिंग शहीद उदम सिंग एक ऐसा नाम है जो सद्यों में एक बार पैदा होता है जलिया वाला बाग कांडून की आखों के सामने हुआ था जिसके बाद उसका बदला लेना ही उन्होंने अपने जीवन का मकसद बना लिया था सरदार उदम सिंग ने जलिया वाला बागनर संगार की समय पंजाब के गवर्नर रहे माइकल ओडायर को उसी की सरजमी पर गोलियों से भून डाला 13 मार्च 1940 को लंदन के कैंग्स्टन होल में उदम सिंग एक किताब में बंदूग छुपा कर ले गए और पंजाब के पूर्व गवर्नर माइकल ओडायर पर फायर कर दिया इसके बाद उदम सिंग भागे नहीं बलकि आत्म समर्पन कर दिया 31 जुलाई 1940 को उन्हें लंदन में फासी पर लटका दिया गया बाबू मंगूराम बाबू मंगूराम जाती से चमार थे उनका जन्म 1886, ग्राम मुगावाल, जिला होश्यारपुर पंजाब में हुआ था वो देश के लिए जीवन प्रयंत संगर श्रत रहे बाद में देश आजाद होने के बाद वो राजनिती में आ गए और गदर पार्टी नाम से अपनी पार्टी शुरू की वो आजीवन समाज की भलाई के लिए काम करते रहे इन कहानियों के जरिये हमारा ये मकसद नहीं है कि सौतंदरता संगराम के बाकी सेनानियों के बलिदान और त्याक को कम आका जाए हम बस ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि इस देश को गुलामी की बेडियों से मुक्त कराने में हर तबके का योगदान है बहुजन समाज ने इसके लिए बहुत बड़ी की मच्चुकाई है लेकिन आज तक उनके योगदान को इतियास में सही जगे नहीं मिली ये वीडियो एक कोशिश है कि ऐसे बहुजन नायक और नाइकाओं को उतना ही सम्मान मिले जितना बांकियों को मिलता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे स्टेस बूप पेज को भी जरूर लाइक करें इसके अलावा आप हमें ट्वीटर और इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं 74 वे सोतंतरता दिवस पर आप सब को हर दिक्षुब काम नाए मैं हूँ सुमेच चोहान और कैमरे के पीछे हैं मेरी सयोगी अज्रा परवीन जै भीन जै भारत साथियों अमबिटकरवादी पत्रकारिता करने वाले नेशनल बोजन मीडिया को स्थापित करने में दाशूद्रा की आर्थिक मदद करें आप सीधे हमारे अकाउंट नंबर में मदद भीच सकते हैं बेनेफीसरी नेम है दाशूद्रा अकाउंट नंबर है 22233 0094689357 IFSE कोड है RATN 0VAPIS ध्यान दीचे IFSE कोड में RATN के बास 0 है ओ नहीं बैंक का नाम है RBL और ब्रांच है मुंबई आप हमें 8595-7942-248 पेटियम पर UPI के जरीए भी अमाउंट रस्फर कर सकते हैं पेटियम गूगल पर और फोन पर के लिए हमारा एक ही नंबर है 8595-7942-24 जैभीन जैभारत